नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है आज की स्पेशल वीडियो में। दोस्तों, चैनल पर एक कमेंट आया है, अनंत सरकार करके एक कमेंट है इनका। इनका कहना है कि मुझे दो हज़ार रुपये प्रति माह का निवेश mutual fund में करना है, sip के थ्रू इनको निवेश करना है, तो कौन से फंड में इनको निवेश करना चाहिए लॉन्ग टाइम के लिए। अब दोस्तों ठीक है, ये कमेंट पर तो बात हम करेंगे, आप ज़रा सोचिए क्या दो हज़ार रुपये महीना से क्या हो सकता है। आपको लगेगा यार दो हज़ार रुपये महीना बहुत छोटा निवेश है, क्या ही हो पाएगा इससे। आप कहाँ तक सोच सकते हैं कितना पैसा दो हज़ार रुपये महीना के निवेश से बन सकता है। थोड़ा सोचिए और सोचते सोचते ज़रा इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा कि दो हज़ार रुपये महीना का किया गया, टाइम से किया गया छोटा सा निवेश फ्यूचर में कितना पैसा बना सकता है। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग आज की होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए कमेंट का है, जिनका है सर का, इनकी जो एज है, इनकी जो एज है वो 19 इयर्स की है। बहुत ही कम एज में इन्होंने शुरुआत की है, शुरुआत ये करने जा रहे हैं इन्वेस्टमेंट की। और हम लोग सोचते हैं कि अभी इस एज में क्या ही निवेश करना है, बाकी आगे चलकर देखेंगे। देखिए अगर आपकी एज निकल चुकी है, आप अपने बच्चों को मोटिवेट कर सकते हैं कि देखिए आप छोटा-छोटा सा इन्वेस्टमेंट आप स्टार्ट कीजिए, फ्यूचर में आप ही लोगों के काम आएगा। तो इस तरह से उनको मोटिवेट करके आप लोग भी थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्टमेंट उनसे कराइए। एक तो उससे क्या होगा ना, उनकी आदत बनेगी थोड़ा सा पैसे बचाने की। देखिए पैसा खर्च करने के लिए आप कितने भी करते रहिए, लेकिन पैसा थोड़ा-थोड़ा बचाना, उसको निवेश करना बहुत ज़रूरी होता है हमारे लिए। इन चीज़ों का पता बहुत टाइम बाद हमें लगता है कि यार हमें भी करना चाहिए था निवेश, लेकिन हमने नहीं किया, टाइम हमारा निकल गया। तो हमारा टाइम निकल गया, हमारे बच्चों का टाइम ना निकले, उनको हम टाइम से मोटिवेट करें, उनको बताएं इन चीज़ों के बारे में कि आप इन चीज़ों को समझिए, ये चीज़ें क्या हैं, किस तरह से पैसा निवेश होता है, इन चीज़ों को समझेंगे, पैसा निवेश करेंगे तो वाकई अच्छे पैसे वो यहाँ से बना सकते हैं। चलिए 19 की एज है और जो sip इनको शुरू करनी है वो करनी है दो हज़ार रुपये महीना की। अभी देखिए दो हज़ार रुपये की sip कितना पैसा जनरेट कर सकती है। कारण क्या है, एज अभी इनकी केवल 19 इयर्स की है। 19 इयर्स की एज में ये sip स्टार्ट कर रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ी बात है अपने आप में कि बहुत जल्दी इन्होंने इन चीज़ों को समझा और कि इनको लगा कि हाँ यार इसमें पैसा है, मुझे निवेश स्टार्ट करना चाहिए। हो सकता है कि इनके पेरेंट्स ने भी इनको मोटिवेट किया हो कि आप इन चीज़ों को समझिए और इसमें पैसा इन्वेस्ट कीजिए। तो चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं कि किस फंड में पैसा निवेश करके अच्छे रिटर्न्स बनाए जा सकते हैं। देखिए कैटेगरी तो यहाँ आपको बहुत सारी देखने को मिलेगी, आप large cap, mid cap, small cap, बहुत सारी कैटेगरीज हैं। यहाँ जो कैटेगरी मैं इनको बताने वाला हूँ वो एक मिड कैप कैटेगरी है।
मिड कैप। और मिड कैप कैटेगरी में जो फंड मैं बताने वाला हूँ, जिस फंड के बारे में बात करने वाले हैं, वो आ जाएगा sbi की तरफ से। sbi जो कि काफ़ी ट्रस्टेबल है, काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट लोग sbi पर करते हैं। sbi इसका मतलब भरोसा, लोग कहते हैं कि sbi का फंड है तो ठीक है, मुझे भरोसा है, मैं निवेश करने के लिए तैयार हूँ। तो देखिए sbi का फंड है और स्मॉल कैप कैटेगरी का फंड भी नहीं है, मिड कैप कैटेगरी का फंड है, बहुत ज़्यादा वोलेटाइल भी नहीं है। देखिए मिड कैप कैटेगरी के फंड का बेनिफिट ये है कि यहाँ हम स्मॉल कैप की वॉलेटिलिटी से बच जाते हैं और लार्ज कैप से ज़्यादा रिटर्न्स हम यहाँ बना पाते हैं। लॉन्ग टर्म में मिड कैप कैटेगरी हमें अच्छे रिटर्न्स डिलीवर करती भी है। देखिए बात करते हैं SBI Magnum mid cap fund के बारे में। सबसे पहले फंड साइज अगर आप देखें अट्ठारह हज़ार तीन सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का फंड साइज हमें देखने को मिल जाता है। बाकी एक्सपेंस रेशियो आप देखेंगे 0.82% का एक्सपेंस रेशियो है। लमसम भी आप 5000 का कर सकते हैं और पाँच सौ रुपये से sip भी यहाँ स्टार्ट की जा सकती है। एग्जिट लोड है। बाकी तो इंसेप्शन डेट अगर आप देखेंगे 1 जनवरी 2013 से ये फंड परफॉर्म कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं और डिटेल समझते हैं फंड की। देखिए SBI Magnum mid cap fund, अब ये अपने पैसे को तीन जगह डाइवर्सिफाई करेगा ताकि आपका जो रिस्क है उसको घटाया जा सके। पैसा mutual fund का मतलब ही यही है कि अगर आपने किसी फंड में पैसा निवेश किया है तो उसका डाइवर्सिफिकेशन हो सके, वो काफ़ी जगह बांटा बांटा जा सके उसको, ताकि वो बहुत सारी जगह निवेश किया जा सके। देखिए यहाँ तीन कैटेगरी है, large cap, mid cap, small cap. तीनों कैटेगरी में आपका पैसा निवेश किया जा रहा है। मिड कैप में अगर आप लोकेशन देखें यहाँ 70.12% है, यानी कि मिड कैप का मतलब है उन कंपनीज के स्टॉक्स में पैसा जाएगा जो रैंकिंग वाइज अगर आप देखें तो 101 से स्टार्ट होकर 250 तक जाती हैं। स्मॉल कैप में 18.37% है, स्मॉल कैप 251 से आगे की कंपनियां हमारी आ जाती हैं और लार्ज कैप में 7.05% है। लार्ज कैप का मतलब है इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में आपका पैसा 7% यहाँ निवेश किया जा रहा है। डाइवर्सिफिकेशन काफ़ी बढ़िया है। मिड कैप में लोकेशन अच्छा खासा रखना ही है क्योंकि मिड कैप कैटेगरी का फंड है। मिनिमम पैंसठ परसेंट रखना अनिवार्य है, यहाँ इन्होंने सत्तर परसेंट रखा हुआ है। बाकी स्मॉल कैप में भी एलोकेशन ठीक ठाक देखने को मिलता है। लॉन्ग टर्म में रिटर्न्स को बूस्ट करने में ये काफ़ी हेल्प करेगा। आगे बढ़ते हैं, चलिए देखिए रिटर्न्स की अगर मैं बात करूं, वन ईयर के रिटर्न्स अगर आप देखें 39.3% के हमें देखने को मिलते हैं। थ्री इयर्स के रिटर्न देखें तो 25.5% के देखने को मिलते हैं, फाइव इयर्स के 26.9 के और सिंस इंसेप्शन 24.1% के हमें देखने को मिलते हैं। अब ये जो सिंस इंसेप्शन रिटर्न्स हैं ये 2013 से, क्योंकि मैंने आपको दिखाया था स्लाइड्स में 2013 से ये फंड परफॉर्म कर रहा है, तो 2013 से अभी तक अगर आप देखें 2024 तक जो रिटर्न्स है वो 24% के हमें लगभग देखने को मिल रहे हैं। तो देखिए रिटर्न्स आपने देखे, रिटर्न्स फंड काफ़ी बढ़िया डिलीवर यहाँ कर रहा है। चलिए थोड़ी सी और होल्डिंग्स पर नज़र मारते हैं कि जो इतने बढ़िया रिटर्न्स है वो बने कैसे हैं। देखिए होल्डिंग्स आपके सामने हैं, टोरेंट पावर लिमिटेड है, शेफलर इंडिया लिमिटेड है, थर्मैक्स लिमिटेड है, सुंदरम फाइनेंस लिमिटेड है, बाकी आप देख सकते हैं ये कुछ मेन मेन होल्डिंग्स हैं जिनमें S B I Magnum mid cap ज़्यादा पैसा निवेश कर रहा है। तो होल्डिंग्स बढ़िया हैं, फंड की आपने परफॉर्मेंस देखी ओवरऑल काफ़ी बढ़िया है, 24 परसेंट का रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को ये फंड डिलीवर अभी तक कर रहा है। तो अगर इस फंड में sip स्टार्ट की जाती है, चलिए डायरेक्टली sip कैलकुलेटर पर अब हम चलेंगे। sip कैलकुलेटर, चलिए sip कैलकुलेटर पर चलते हैं और देखते हैं कि कितना पैसा यहाँ से जनरेट किया जा सकता है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दो हज़ार रुपये महीना की sip आपकी लाइफ को कैसे चेंज कर सकती है, कितना पैसा जनरेट करके दे सकती है, वो आप आज की वीडियो में समझने वाले हैं। देखिए दो हज़ार रुपये की sip रिटर्न्स आपने देखे 24 परसेंट के आसपास के रिटर्न्स इस फंड ने बनाए हैं। देखिए अभी केवल 19 साल की एज है, हो सकता है कि ये अपनी एज 50 की एज में इनको बड़े पैसे की ज़रूरत पड़े, वो जिस हिसाब से भी इनको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ जस्ट एग्जांपल के लिए मैं 25 साल रख देता हूँ, अगर 25 साल इसको ये कंटिन्यू करते हैं, देखिए टोटल जो निवेश है वो हो जाएगा 6 लाख रुपए का, और जो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स हैं वो 3.9 करोड़ रुपए के हमें देखने को मिल रहे हैं। जी हाँ, 3.9 करोड़ रुपए के। आप इसको आगे भी समझ सकते हैं। देखिए अभी मैंने 25 साल रखी है, इनकी एज अभी 19 साल की है, यानी कि जब इनकी एज 44 की होगी तो इनके पास लगभग 4 करोड़ रुपए होंगे। लेकिन अगर ये इस sip को और ज़्यादा बढ़ाते हैं, मान लीजिए अभी ये 30 इयर्स तक इस sip को चलाते हैं, 30 इयर्स तक अभी इनकी एज लगभग 20 है, जब इनकी एज 50 की होगी तो इनके पास लगभग साढ़े बारह करोड़ रुपए की वैल्यू बन सकती है, केवल 2000 की sip से। ये दोस्तों पावर होती है कंपाउंडिंग की। और अगर ये इस sip को 35 साल कंटिन्यू करते हैं, 35 साल का मतलब है जब इनकी एज 54 की होगी, इनके पास 41 करोड़ रुपए की वैल्यू भी बन सकती है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि आपको लग रहा होगा कि यार 2000 की sip तो क्या ही कर सकती है, लेकिन 2000 की sip 41 करोड़ रुपए तक भी बनाकर दे सकती है, क्योंकि इनकी एज कम है। हो सकता है कि इस sip को ये 35 साल तक कंटिन्यू कर सकें, कर भी सकते हैं अगर पैसे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, sip को कंटिन्यू चलने दें, और जब इनकी एज 50 प्लस होगी तो एक बहुत बड़ा अमाउंट इनके हाथ में होगा। लेकिन ये सब डिपेंड करेगा दोस्तों क्या है, रिटर्न्स हमें 24 परसेंट के जैसे कि पास्ट में मिले हैं, फ्यूचर में भी मिलते हैं। तो अगर हमारे रिटर्न्स कम हो जाते हैं, चलिए उस पर भी बात कर लेते हैं। अभी 24 मिले हैं, क्योंकि रिटर्न्स फिक्स नहीं होते mutual fund में, ये कम ज़्यादा हो सकते हैं क्योंकि मार्केट कंडीशन पर ही डिपेंड करते हैं। हम मानकर चलते हैं, चलिए 24 ना मिले हमें, इन फ्यूचर अगर इसने हमें 20 परसेंट के रिटर्न्स भी दिए, कैलकुलेशन कर लेते हैं, अगर 20 परसेंट के रिटर्न्स भी इस फंड ने हमें डिलीवर किए तो 25 साल बाद हमारे पास 1.7 करोड़ की वैल्यू होगी।
और वहीं 30 साल बाद लगभग 4.7 करोड़ की, और वहीं 35 साल बाद लगभग 12.6 करोड़ की वैल्यू तब भी हमें देखने को मिल रही है, जबकि रिटर्न्स मैंने चार परसेंट यहाँ पर कम कर दिए हैं। पहले ही मैंने यहाँ पर चार परसेंट रिटर्न्स घटाए हैं, बाकी रिटर्न्स अगर आपको 24 ही मिलते हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं, क्योंकि mutual fund है, देखिए रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं है, लेकिन जो पास्ट रिटर्न्स है उसके आधार पर कैलकुलेशन मैंने यहाँ रखी है, जबकि पास्ट रिटर्न्स देखिए फ्यूचर के रिटर्न्स की गारंटी कभी नहीं हो सकते। तो 35 साल में वैल्यू लगभग साढ़े बारह करोड़ तक भी आपको देखने को मिल सकती है। दोस्तों ये सब जो आपको दिख रहा है ना, करोड़ों करोड़ों में वैल्यू बन रही है और केवल 2000 की sip से, ये कैसे पॉसिबल है? दोस्तों ये पावर है कंपाउंडिंग की, इसीलिए कंपाउंडिंग को अजूबा कहा गया है। जितने ज़्यादा समय तक आप पैसा निवेश करेंगे उतने ही ज़्यादा रिटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि कंपाउंडिंग में जब पैसा बढ़ता है ना तो बहुत तेज़ी से वो बढ़ता चला जाता है। इसीलिए sip को आप टाइम लेकर स्टार्ट कर दें, उसको भले ही आप छोटे से अमाउंट से कर दें, लेकिन अगर टाइमली स्टार्ट कर दें तो एक अकेली sip आपके सारे सपने पूरे कर सकती है। जी हाँ, वो सब आपने आज की वीडियो में देख ही लिया है। तो उम्मीद करता हूँ कि इन चीज़ों को देखने के बाद आप भी एक sip ज़रूर स्टार्ट करेंगे। खुद अगर आपके लगता है कि आपको एज काफ़ी हो गई तो अपने बच्चों को मोटिवेट करेंगे, लेकिन कुछ ना कुछ आप इस वीडियो को देखने के बाद यहाँ से आप sip स्टार्ट ज़रूर या तो खुद करेंगे या किसी की करवाएंगे ज़रूर, ऐसा मुझे लगता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूंगा। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन नहीं है, केवल educational पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है, क्योंकि mutual fund का जो भी निवेश है वो बाजार जोखिमों के अधीन है, इसलिए निवेश करने से पहले अपने रिस्क tolerance को ज़रूर देखें। बाकी दोस्तों वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।